ब्रेड पकौड़ा तो बहुत ट्राई किया होगा आपने, लेकिन क्या आपने कभी ट्राई की है इतनी चटपटी ब्रेड पकौड़ा की चाट? तो फिर देर किस बात की, फटाफट इस रेसिपी को आज ही ट्राई कीजिए। तो इस रेसिपी को बनाने के लिए सबसे पहले हम बनाएंगे ब्रेड पकौड़ा, जिसके लिए मैंने ले लिए है एक कटोरी बेसन यानी ग्राम फ्लावर। अब उसमें ऐड करेंगे थोड़ा सा नमक यानी सॉल्ट, और नमक डालने के बाद इसमें ऐड करेंगे टर्मरिक पाउडर यानी हल्दी पाउडर, बहुत ही थोड़ा सा। और फिर इसमें ऐड करेंगे एक पिंच यानी एक चुटकी बेकिंग पाउडर। इसके बाद इसका एक स्मूथ बैटर तैयार कर लेंगे पानी डाल के। यहाँ पानी हमें उतना डालना है कि बैटर बहुत ज़्यादा पतला नहीं होना चाहिए, ना बहुत ज़्यादा मोटा होना चाहिए। और इसे हमें अच्छे से मिक्स करना है ताकि कोई इसमें लम्स यानी गांठें ना रह जाएं। और जब ये अच्छे से मिक्स हो जाए यानी स्मूथ बैटर बन के तैयार हो जाए, उसमें हम ऐड करेंगे थोड़ा सा यानी एक चम्मच ऑयल यानी तेल। और बस इसी के साथ बैटर बन के तैयार है। इसे रेस्ट के लिए छोड़ देंगे कम से कम दस से पंद्रह मिनट के लिए। अब बस हमें एक कढ़ाई में ऑयल हीट कर लेना है पकौड़े तलने के लिए। यहाँ मैंने ब्रेड को ट्रायंगल शेप में ऑलरेडी कट करके रखा है, उसे डिप करेंगे बेसन के बैटर में और फिर डाल देंगे हम कढ़ाई में तलने के लिए। अब पकौड़े को हमें एक साइड से अच्छे से तल लेना है और फिर दूसरी साइड से तलने के लिए इसे करेंगे फ्लिप। और बस अब दोनों तरफ से पकौड़ा बन के तैयार हो चुका है। और इसी तरीके से हम बाकी के बचे हुए ब्रेड के भी पकौड़े तल लेंगे। इसके बाद बारी आती है इसकी चाट बनाने की, जिसके लिए हमने प्लेट में पकौड़े डाल दिए हैं। यहाँ मैंने डबल लेयर ली है पकौड़ों की, आप चाहें तो सिंगल लेयर भी ले सकते हैं। पकौड़ों को स्प्रेड करने के बाद इस पर हम डालेंगे बॉईल किए हुए और कट किए हुए आलू यानी पोटैटो। और आलू यानी पोटैटो डालने के बाद में मैंने इस पर लिया है चॉप्ड किया हुआ अनियन यानी प्याज। और अब फ्लेवर्स के लिए सबसे पहले इसमें डालेंगे लाल चटनी, जो कि खट्टी मीठी चटनी है। खट्टी मीठी चटनी डालने के बाद इसमें ऐड करेंगे ग्रीन चटनी यानी हरी चटनी। और फिर डालेंगे इस पर थोड़ा सा लाल मिर्ची पाउडर यानी रेड चिली पाउडर, रोस्टेड और क्रश्ड जीरा यानी क्यूमिन।
और फिर डालेंगे थोड़ा सा नमक यानी सॉल्ट। और फाइनली गार्निश करेंगे इसे हरा धनिया यानी ग्रीन कोरिएंडर के साथ में। और इसी के साथ बन के तैयार है हमारी टेस्टी और कुरकुरी ब्रेड पकौड़ा चाट। और अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आई तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना, साथ ही शेयर ज़रूर करना अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ में। That's all for today and thanks for watching my video.